अरे सेजल, संगीता तुम्हारे पास आई है क्या?
नहीं, संगीता तो मेरे पास नहीं आई है, लेकिन क्या बात है जीजा जी, क्या संगीता घर पर नहीं है?
नहीं, वो और पिंकी कल रात से ही घर से गायब है।
अच्छा, कहाँ गए होंगे दोनों? घर में सब ठीक तो है ना?
हाँ सब ठीक है, तुम फ़िक्र मत करो।
संगीता अपनी बहन सेजल के घर पर भी नहीं थी। अशोक अपने सभी रिश्तेदारों को बारी बारी से फोन करके संगीता के बारे में पूछ रहा था, लेकिन संगीता कहीं नहीं मिली। दरअसल संगीता अपने पति अशोक और सास विमला के जुल्मों से तंग आकर घर से भाग गई थी। एक दिन पहले की ही बात है। अरे करम चली, तूने अभी तक घर में पोछा नहीं लगाया, दिन के दस बज चुके हैं। लेकिन माँ जी, आप तो जानती हैं कि मेरा नौवां महीना चल रहा है, इस हालत में पोछा लगाऊं भी तो कैसे? बड़ी आई महारानी, तेरे बाप ने दहेज में बड़े नौकर चाकर भेजे हैं तेरे साथ। सुन, पहली बार तो तूने बेटी जना था, लेकिन इस बार मुझे बेटा ही चाहिए, नहीं तो अपने मायके चली जाना, समझी? शाम को जब अशोक ऑफिस से घर आया तो विमला ने नमक मिर्च लगाकर संगीता की खूब शिकायत की।
संगीता, तेरी इतनी मजाल, तूने मेरी माँ के साथ बदतमीजी की, अभी मज़ा चखाता हूँ तुझे।
अशोक ने मोटे डंडे से संगीता की खूब पिटाई की। बेचारी संगीता रोती रही, लेकिन ना तो विमला को उस पर दया आई और ना ही अशोक को। ये पहली बार नहीं हो रहा था। संगीता के साथ आए दिन यही होता था। पिटाई के बाद पिंकी रोती हुई संगीता के पास आई। माँ, बाबा बहुत गंदे हैं, मैं बाबा से कभी बात नहीं करूंगी। नहीं पिंकी, ऐसा नहीं कहते। संगीता ने रोते हुए पिंकी को गले लगा लिया। पिंकी, अब हम इस जगह पर एक मिनट भी नहीं रहेंगे। लेकिन माँ, बाहर इतनी ठंड है, हम लोग कहाँ जाएंगे? पता नहीं, लेकिन जहाँ भी जाएंगे यहाँ से तो खुशी रहेंगे। संगीता और पिंकी के साथ घर में नौकरों जैसा बर्ताव किया जाता था। दिसंबर की बर्फ जैसी ठंड में भी उनके पास पहनने के लिए गर्म कपड़े नहीं थे, लेकिन संगीता ने सोच लिया था कि वो अब यहाँ नहीं रहेगी। उस रात जब अशोक और बिमला खाना खाकर सो गए, तब संगीता पिंकी को लेकर घर से भाग गई। वो दोनों पैदल चलते हुए रेलवे स्टेशन आ गए। दूसरी सुबह।
न जाने कहाँ चली गई दोनों।
अरे जाएगी कहाँ, संगीता का तो नौवां महीना चल रहा है, यहीं कहीं होगी आसपास, थोड़ी देर में आ जाएगी। लेकिन शाम तक संगीता और पिंकी का कुछ पता नहीं चला। आए हाय, न जाने कहाँ चली गई करम चली। अब घर का काम कौन करेगा, सारे बर्तन जूठे पड़े हैं।
तुम्हें घर के काम की पड़ी है, मुझे डर है कि कहीं उसके माँ बाप उसे ढूंढते हुए यहाँ ना आ जाए।
अरे आने दो, कह देंगे यार के साथ भाग गई। इधर संगीता पांच साल की पिंकी को लेकर ट्रेन में बैठ गई। दोनों ठंड के मारे कांप रहे थे। ट्रेन के चलते ही खिड़की से ठंडी हवा ट्रेन के अंदर आने लगी। दोनों माँ बेटी ठंड से बचने के लिए अपने हाथ पैर मोड़कर सिकुड़ कर बैठ गए। माँ, मुझे बहुत ठंड लग रही है, ये ट्रेन कब रुकेगी? पिंकी बेटा, थोड़ी देर की बात है, ट्रेन रुक जाएगी। तू मेरी साड़ी का आंचल ओढ़ ले।
संगीता पिंकी को अपनी साड़ी के आंचल से ढक देती है। धीरे धीरे ट्रेन की रफ्तार और तेज हो जाती है। पिंकी ठंड के मारे रोने लगती है। इधर संगीता के पेट में बहुत तेज दर्द होने लगता है। वो दर्द के मारे चीखने लगती है। संगीता की हालत देखकर पिंकी बहुत घबरा जाती है। माँ, तुम्हें क्या हो रहा है? कोई मेरी माँ की मदद करो। संगीता और पिंकी को देखकर ट्रेन के दूसरे यात्री नाराज़ होने लगते हैं।
अरे कैसे कैसे लोग ट्रेन में चढ़ जाते हैं। भला ऐसी हालत में से अकेले ट्रेन में सफ़र करने की क्या ज़रूरत थी?
संगीता ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रही थी। थोड़ी देर के बाद ट्रेन एक स्टेशन पर रुक गई और ट्रेन में सवार यात्रियों ने संगीता और पिंकी को उस स्टेशन पर उतार दिया। रात बहुत हो चुकी थी और रेलवे स्टेशन पर सिवाय ठंडी हवाओं के और कोई नहीं था। संगीता ज़मीन पर ही लेट गई और वहीं उसने एक प्यारे से बेटे को जन्म दिया। माँ, ये मेरा भाई है। हाँ पिंकी, बेटा ये तुम्हारा भाई है। माँ, हम इसका नाम पिंकू रखेंगे। ठीक है पिंकी बेटा, लेकिन तुम्हारे भाई को ठंड लग रही होगी। पिंकी कहीं से एक फटा हुआ कंबल लेकर आती है और पिंकू को उस कंबल से ढक देती है। अब संगीता और पिंकी उसी स्टेशन पर रहने लगी। दिसंबर की सर्दी में खुले आसमान के नीचे रातें बिताना संगीता और पिंकी के लिए बहुत मुश्किल था। लेकिन पिंकू की नन्ही सी मुस्कुराहट देखकर दोनों माँ बेटी अपनी तकलीफें भूल जाती। पिंकी अपने भाई पिंकू का ख्याल रखती और संगीता उस स्टेशन से गुजरने वाली ट्रेन पर चढ़कर भीख मांगा करती। संगीता के पास गाना गाने का हुनर था। वो अपनी मीठी आवाज़ में गाना गाकर लोगों से भीख मांगती। तुम ही हो माता, तुम ही पिता हो, तुम ही हो बंधु, सखा तुम ही हो। उसकी मधुर आवाज़ सुनकर कोई उसे पैसे देता तो कोई कुछ गर्म कपड़े। एक दिन संगीता ट्रेन में गाना गाकर भीख मांग रही थी, तभी वहाँ पिंकी आ गई। अरे पिंकी, तू यहाँ क्यों आ गई? पिंकू को अकेला क्यों छोड़ दिया? माँ, पिंकू की साँसें बहुत तेज चल रही है, लगता है उसकी तबीयत खराब हो गई है, तुम जल्दी चलो। संगीता दौड़कर पिंकू के पास जाती है। पिंकू की हालत बहुत खराब थी। उसकी हालत देखकर संगीता बहुत घबरा जाती है। माँ, इसे डॉक्टर के पास ले चलो। संगीता पिंकू को लेकर डॉक्टर के पास जाती है।
ठंड के कारण इसे निमोनिया हो गया है। इसे अभी एडमिट करना पड़ेगा। अगर सही समय पर इसका इलाज नहीं किया गया तो इसकी जान भी जा सकती है।
डॉक्टर साहब, आप मेरे बच्चे को बचा लीजिए, मैं पैसों का इंतज़ाम करती हूँ। डॉक्टर पिंकू को अस्पताल में एडमिट कर लेता है और उसका इलाज शुरू कर देता है। उधर संगीता और पिंकी दोनों ट्रेन में गाना गाकर भीख मांगने लगे। दोनों के पास भले ही खुद पहनने के लिए गर्म कपड़े नहीं थे और ना ही पैरों में चप्पल, लेकिन पिंकू की जान बचाने के लिए दोनों ने अपनी जान की परवाह नहीं की। माँ, हमारे पास कुछ पैसे इकट्ठे हो गए हैं, चलो डॉक्टर अंकल को दे देते हैं, इन पैसों से हमारे पिंकू की जान बच जाएगी। हाँ पिंकी, जल्दी चल, हमें देर नहीं करनी चाहिए।
संगीता और पिंकी अस्पताल जाकर डॉक्टर को पैसे देते हैं।
आपका बेटा अब खतरे से बाहर है। मैंने कुछ दवाइयाँ लिखी हैं, उसे समय समय पर खिलाते रहना और हाँ उसे ठंड से बचाकर रखना।
पिंकू को अस्पताल से छुट्टी मिल जाती है। संगीता और पिंकी पिंकू को लेकर रेलवे स्टेशन आ जाते हैं। माँ, हम पिंकू को ठंड से कैसे बचाएँगे? हमारे पास तो रहने के लिए घर भी नहीं है और ना ही पिंकू को पहनाने के लिए स्वेटर। रेलवे स्टेशन पर तो कितनी ठंड लगती है। हमारे पिंकू को फिर कुछ हो गया तो हम क्या करेंगे? नहीं पिंकी, हमारे पिंकू को कुछ नहीं होगा। मैं कुछ इंतज़ाम करती हूँ। संगीता और पिंकी रेलवे स्टेशन के एक कोने में बैठकर बात कर रहे थे कि तभी एक ट्रेन स्टेशन से खुलने वाली थी कि अचानक वो ट्रेन रुक गई और वहाँ पर लोगों की भीड़ लग गई। माँ, देखो वहाँ कितनी भीड़ लगी है। ना जाने क्या हुआ होगा। माँ, तुम पिंकू के पास यहीं बैठो, मैं देख कर आती हूँ। पिंकी ने वहाँ जाकर देखा तो एक आदमी घायल हालत में बेहोश पड़ा था और उसके आसपास खड़े लोग आपस में बातें कर रहे थे।
अरे भाई, इसे तो जल्दी अस्पताल लेकर जाना पड़ेगा। इसका तो एक पैर ही कट गया है। अरे, वो तो अच्छा हुआ कि मैंने ट्रेन की चेन खींच दी, नहीं तो आज इसकी जान ही चली जाती।
पिंकी ने जब गौर से उसका चेहरा देखा तो वो उसे पहचान गई और दौड़कर संगीता के पास आई। माँ, जल्दी चलो, वहाँ पर पापा का एक्सीडेंट हो गया है और वो बेहोश पड़े हुए हैं। संगीता दौड़ी दौड़ी वहाँ जाती है। संगीता ने देखा कि अशोक खून से लथपथ ज़मीन पर पड़ा हुआ था, लेकिन कोई भी उसकी मदद के लिए आगे नहीं आ रहा था। पिंकी बेटा, पापा को जल्दी से अस्पताल लेकर जाना होगा। मैं पापा को अस्पताल लेकर जाती हूँ तो यहाँ पिंकू का ध्यान रखना। ठीक है माँ। संगीता कुछ लोगों की मदद से एक ऑटो रिक्शा पर अशोक को बिठाकर अस्पताल ले गई। इधर पिंकी ने पिंकू को गोद में लेकर ट्रेन में भीख मांगना शुरू कर दिया। पापा के इलाज के लिए माँ को पैसों की ज़रूरत पड़ेगी। भीख में मिले पैसे पापा के इलाज में काम आएँगे। छोटी सी पिंकी की गोद में नन्हा बच्चा देखकर लोगों ने पिंकी को ज़्यादा पैसे दिए। इधर अस्पताल में डॉक्टर ने अशोक का इलाज शुरू कर दिया।
इनका एक पैर कट गया है, ये अब ज़िंदगी भर अपाहिज रहेंगे।
संगीता रोते हुए डॉक्टर से बोली, डॉक्टर साहब, क्या इनका पैर किसी तरह ठीक नहीं हो सकता?
इन्हें आर्टिफिशियल पैर लगाया जा सकता है जिसके सहारे ये चल पाएँगे, लेकिन उसमें बहुत पैसे खर्च हो जाएँगे।
डॉक्टर साहब, आप आर्टिफिशियल पैर लगा दीजिए, लेकिन मेरे पति के पैरों को ठीक कर दीजिए। मैं पैसों का इंतज़ाम करती हूँ। डॉक्टर संगीता को देखकर समझ गया था कि इसकी आर्थिक स्थिति बहुत खराब है। डॉक्टर को संगीता पर दया आ गई और उसने संगीता से कहा,
बहन, तुम्हें पैसों के लिए परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं तुम्हारे पति के इलाज के लिए तुमसे कोई पैसा नहीं लूँगा।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर साहब। डॉक्टर ने अशोक का इलाज करके उसे आर्टिफिशियल पैर लगा दिया। थोड़ी देर के बाद अशोक को होश आ गया। जब उसने अपनी आँखें खोली तो सामने संगीता खड़ी थी।
संगीता, तुम?
संगीता ने अशोक को सारी बातें बताई कि कैसे उसका ट्रेन से एक्सीडेंट हो गया और उसका एक पैर कट चुका है। ये सुनकर अशोक ज़ोर ज़ोर से रोने लगा।
संगीता, मुझे माफ़ कर दो। भगवान ने मुझे मेरे बुरे कर्मों की सजा दे दी है।
ऐसा मत बोलिए पिंकी के पापा।
पिंकी कहाँ है? और तुम तो गर्भवती थी ना? कहाँ है मेरा बच्चा?
संगीता और अशोक बातें कर रहे थे, तभी गोद में पिंकू को लेकर पिंकी वहाँ आ जाती है। पिंकू और पिंकी को एक साथ देखकर अशोक बहुत खुश हो जाता है।
संगीता, हम सब घर चलेंगे और एक साथ रहेंगे। अब मैं तुम्हारे ऊपर कोई जुल्म नहीं करूँगा।
कुछ दिनों तक अशोक अस्पताल में रहकर आर्टिफिशियल पैर के सहारे चलने की कोशिश करता रहा और उसके बाद चारों घर आ गए। संगीता की सास विमला में भी काफ़ी बदलाव आ चुका था। वो अपने पोते पोती के लिए नए नए स्वेटर बनाकर उन्हें पहनाने लगी। दिसंबर की बर्फीली रात थी। सरजू अपना ढाबा बंद कर रहा था। यूँ तो सरजू का ढाबा पूरी रात खुला रहता, लेकिन उस दिन ठंड बहुत ज़्यादा थी। सरजू के पास पहनने के लिए कोई गर्म कपड़े भी नहीं थे, इसलिए उसे बहुत ठंड लग रही थी। सरजू शहर के हाईवे पर अपना छोटा सा ढाबा चलाता था। ठंड के मौसम में रात में वहाँ से कुछ ही गाड़ियाँ गुजरती, लेकिन सरजू के ढाबे पर बन रही गरम गरम चाय को देखकर सभी गाड़ी और ट्रक वाले सरजू की दुकान पर चाय पीने के लिए ज़रूर रुकते थे, जिससे सरजू की थोड़ी बहुत कमाई हो जाती थी और जैसे तैसे गुजारा हो रहा था। उस रात जब सरजू अपना ढाबा बंद कर रहा था, तभी वहाँ एक गाड़ी आकर रुकी। गाड़ी में ज़ोर ज़ोर से गाने बज रहे थे और कुछ लड़के गाड़ी में बैठकर शराब पी रहे थे। उसमें से एक लड़के ने सरजू को आवाज़ लगाई।
अबे छोटे, सुन इधर आ। अभी आया मालिक। जी मालिक। देख, हमें जोरों की भूख लगी है। तेरे ढाबे पर खाने के लिए जो भी है जल्दी से ले आ।
सरजू उस वक्त ढाबे पर अकेला था। उसने देखा तो ढाबे पर आलू पराठे के अलावा कुछ भी नहीं था। प्लेटों में आलू पराठे लेकर उन लड़कों के पास आया। जब उन लड़कों ने आलू पराठा खाना शुरू किया तो पराठे थोड़े ठंडे थे और उन्होंने सरजू को फिर आवाज़ लगाई।
अबे, इतनी ठंड में तू हमें ठंडे पराठे खिला रहा है। मालिक, ये पराठे मैंने अभी अभी बनाए हैं। ठंड बहुत ज़्यादा पड़ रही है ना तो मालिक इसलिए पराठे जल्दी ठंडे हो जाते हैं। अबे, हमें बेवकूफ़ बना रहा है, हैं? ये पराठे तूने बहुत पहले ही बनाकर रख लिए होंगे, तभी इतने ठंडे हो गए।
इतना कहकर उस लड़के ने आलू पराठा सरजू के मुँह पर फेंक दिया।
ये आप क्या कह रहे हैं मालिक? आप लोग शराब के नशे में हैं, इसलिए मेरे साथ बदतमीजी कर रहे हैं। क्या कहा? हमें बदतमीज बोल रहा है? अबे, तेरी इतनी हिम्मत, ठंडा पराठा खिलाकर हमें अकड़ दिखा रहा है, हैं? हमसे जबान लड़ाएगा? भाई बहुत ठंड हो गई है ना, इसलिए इसके पराठे ठंडे हो गए हैं। आओ हम मिलकर इसके पराठे को गर्म कर दें।
और इतना कहकर उन सभी लड़कों ने सरजू की खूब पिटाई की और सरजू के ढाबे पर शराब छिड़क कर ढाबे में आग लगा दी। उसमें से एक लड़के ने सरजू से कहा,
ले, हमने आग जला दी है, अब कर ले अपना पराठा गर्म।
और सभी लड़के ज़ोर ज़ोर से हंसने लगे। अपने ढाबे को अपनी आँखों के सामने जलता देखकर सरजू उन लड़कों के आगे हाथ जोड़कर गिड़गिड़ाने लगा।
ये क्या कर रहे हैं मालिक? ऐसा मत कीजिए, मैं गरीब आदमी हूँ। इस ढाबे के सहारे किसी तरह से अपने परिवार का पेट पाल रहा था।
लेकिन सरजू के गिड़गिड़ाने का उन लड़कों पर कोई असर नहीं हुआ और सरजू का ढाबा धू धू करके जल रहा था।
देख, अब तेरे सारे पराठे गर्म हो गए होंगे। तुझे बहुत ठंड लग रही होगी ना? जा, जाके आग ताप ले, जा।
बेचारा सरजू रोता बिलखता अपने ढाबे को जलता हुआ देख रहा था। कुछ ही देर में ढाबा पूरी तरह से जल चुका था। सरजू रोता हुआ अपनी टूटी फूटी झोपड़ी में आ गया। वहाँ उसके दो बच्चे, बंटी और रिंकी, फटी हुई चादर में सो रहे थे। सरजू को देखकर उसकी पत्नी निर्मला ने कहा, क्या बात है रिंकी के बाबा? आज आप जल्दी आ गए? आज रात ढाबे पर कोई ग्राहक नहीं आए क्या? निर्मला की बात सुनकर सरजू फूट फूट कर रोने लगा और रोते हुए बोला,
अब हमारे ढाबे पर कोई ग्राहक नहीं आएगा।
आप ऐसा क्यों कह रहे हैं? हमारे ढाबे पर ग्राहक क्यों नहीं आएगा भला? हमारा ढाबा तो रात भर खुला रहता है और वहाँ मुसाफिरों को गरम गरम चाय मिल जाती है। सरजू ने रोते हुए निर्मला को सारी बात बताई। ढाबा पूरी तरह से जल जाने की बात सुनकर निर्मला बहुत परेशान हो गई। अब हम क्या करेंगे? हमारा गुजारा कैसे चलेगा? ढाबे से रोज की जो कमाई होती थी, उसी से तो हमारी दाल रोटी चल रही थी। हम दोनों तो भूखे रह लेंगे, लेकिन बच्चों को तो भूखा नहीं रख सकते। और कजरी? कजरी भी तो है, उसका चारा कहाँ से आएगा? सरजू और निर्मला के पास एक गाय कजरी थी, जिसके दूध से ही सरजू अपने ढाबे पर चाय बनाता था।
मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा है रिंकी की माँ। ढाबा खोलने के लिए हमने जो कर्ज लिया था, अभी तो वो भी नहीं चुकाया। सब कुछ ठीक चल रहा था, लेकिन न जाने भगवान हम गरीबों के साथ ही ऐसा क्यों करता है।
अब रोने से कुछ नहीं होगा, धीरज रखिए, ऊपर वाला कोई ना कोई रास्ता ज़रूर दिखाएगा, हम कुछ न कुछ बंदोबस्त कर लेंगे।
लेकिन हम क्या करेंगे? हमारे पास तो नया ढाबा खोलने के लिए पैसे भी नहीं है। अब हमें कर्जा कौन देगा?
इस बारे में हम कल सोचेंगे, अभी रात बहुत हो गई है, आप सो जाइए। सरजू और निर्मला के पास ओढ़ने के लिए एक चादर भी नहीं थी। दोनों ठंड में कपकपाते हुए सोने की कोशिश करने लगे। थका हुआ सरजू तो सो जाता है, लेकिन निर्मला की आँखों में नींद नहीं थी। वो रात भर यही सोचती रही कि अब आगे क्या होगा, उनका गुजारा कैसे चलेगा। ये सब सोचते सोचते कब सुबह हो गई निर्मला को पता ही नहीं चला। और कजरी के रंभाने की आवाज़ सुनकर वो उठकर झोपड़ी के बाहर आई। कजरी, तूने भी आज सुबह सुबह ही गोबर कर दिया। अब इस ठंड में सबसे पहले गोबर साफ़ करना पड़ेगा। निर्मला कजरी के गोबर को उठाकर कचरे में फेंकने ही वाली थी कि तभी उसे कुछ ध्यान आया। ये गोबर तो बड़ा काम आ सकता है। जब इस गोबर से घर लीप सकते हैं तो ढाबा क्यों नहीं बना सकते? निर्मला ने कजरी के गोबर को एक जगह रख दिया और उसने सरजू को जगाया। रिंकी के बाबा, उठो, हमारी कजरी ने गोबर कर दिया है।
तो उसे साफ़ कर दो ना, मुझे क्यों जगा दिया?
अरे मैं क्या कह रही थी, हम कजरी के गोबर को इकट्ठा करके गोबर का ढाबा बना सकते हैं। निर्मला की बात सुनकर सरजू तुरंत उठकर बैठ गया और बोला,
क्या गोबर का ढाबा? लेकिन गोबर का ढाबा कैसे बनेगा?
अरे हम जंगल से कुछ बाँस, लकड़ियाँ और घास फूस ले आएँगे और उससे ढाबे की दीवार खड़ी कर देंगे और फिर उन दीवारों पर मैं गोबर का लेप लगा दूँगी, जिससे ठंडी हवा ढाबे के अंदर नहीं आएगी। गोबर से ढाबे का चूल्हा भी बनाया जा सकता है। हमारा ढाबा बिना खर्चे के बनकर तैयार हो जाएगा और हमें किसी से कर्जा भी नहीं लेना पड़ेगा। निर्मला की बात सुनकर सरजू बहुत खुश हो जाता है। अब सरजू रोज जंगल जाकर कुछ बाँस, लकड़ियाँ और घास फूस इकट्ठा करने लगता है।
इधर निर्मला कजरी का गोबर इकट्ठा करने लगती है। सरजू और निर्मला ने मिलकर ढाबे वाली जगह की साफ़ सफ़ाई की। उसके बाद दोनों लकड़ी, बाँस और घास फूस की मदद से ढाबा बनाने लगे। इस काम में बंटी और रिंकी भी उनकी मदद करने लगे। कुछ दिनों के बाद।
रिंकी की माँ, हमारे ढाबे की दीवार तो बनकर तैयार हो गई है। अब तुम इसमें गोबर का लेप लगाना शुरू कर दो।
हाँ रिंकी के बाबा, मैंने कजरी का गोबर इकट्ठा कर लिया है और अब बहुत सारा गोबर इकट्ठा हो गया है। मैंने आज ही ढाबे की दीवारों पर गोबर का लेप लगाना शुरू कर दूँगी। निर्मला ने ढेर सारे गोबर में थोड़ा सा पानी मिलाकर उसका लेप तैयार कर लिया और अपने ढाबे की दीवारों पर चारों तरफ़ से गोबर का लेप लगाने लगी।
अरे वाह, ढाबे की दीवारों पर गोबर का ये लेप बिल्कुल सीमेंट की तरह लग रहा है। इससे हमारा ढाबा मज़बूत भी हो जाएगा।
लगभग दो दिन की मेहनत के बाद निर्मला ने पूरे ढाबे को गोबर का ढाबा बना दिया। उस ढाबे की दीवारों पर निर्मला ने गोबर से फूल, पत्तियाँ और छोटी छोटी चिड़िया बनाकर उसे एक खूबसूरत रूप दे दिया। निर्मला ने ढाबे के अंदर गोबर का एक चूल्हा भी बना दिया। अब गोबर का ढाबा बनकर तैयार था, जो देखने में भी बेहद खूबसूरत लग रहा था। सरजू ने एक बार फिर से अपने ढाबे की नई शुरुआत की। ढाबे के पास से गुजरने वाले राहगीर ढाबे की खूबसूरती देखकर फिर से सरजू के ढाबे पर रुकने लगे और चाय नाश्ता करने लगे। साथ साथ राहगीर सरजू के ढाबे की तारीफ़ करने लगे। सरजू का ढाबा चर्चा का विषय बन चुका था। दूर दूर से लोग उसके ढाबे की खूबसूरती देखने आने लगे।
अरे, ये तुमने नया ढाबा बनाया है क्या? जी मालिक, ये गोबर का ढाबा है। ये ढाबा मेरी पत्नी निर्मला ने बनाया है। इसे बनाने में हमें एक रुपए भी खर्च नहीं करना पड़ा। अरे वाह भाई वाह, और देखने में ये ढाबा काफ़ी सुंदर भी लग रहा है। तुम्हारी पत्नी के हाथों में जादू है भाई, तभी तो तुम्हारे ढाबे पर पहले से भी ज़्यादा ग्राहक आ रहे हैं। मालिक, अगर उस दिन उन लड़कों ने मेरा ढाबा ना जलाया होता तो मैं गोबर का ढाबा बनाने की कभी नहीं सोच पाता।
फिर सरजू ने उस राहगीर को उस दिन की सारी घटना बताई।
ओह, बहुत बुरा हुआ भाई तुम्हारे साथ। लेकिन कहते हैं ना कि हर बुराई में कुछ अच्छाई छिपी होती है। तुम्हारे गोबर के खूबसूरत ढाबे को देखने के लिए यहाँ से गुजरने वाला जो है ना, हर राहगीर ढाबे पर रुकता है और तुम्हारे ढाबे पर चाय नाश्ता करके जाता है। क्या तुम मेरे लिए भी ऐसा ही एक ढाबा बना दोगे? मैं तुम्हें इस काम के लिए अच्छे पैसे दूँगा। ये ढाबा जो है थोड़ा सा अलग हटकर है। शहर के महँगे रेस्टोरेंट को भी मात दे रहा है ये। अगर मैं शहर के बीचों बीच ऐसा ही एक ढाबा खोल लूँ तो काफ़ी ग्राहक आएँगे।
राहगीर की बात सुनकर सरजू बहुत खुश हो गया।
आ, क्यों नहीं मालिक, मैं और मेरी पत्नी दोनों मिलकर आपके लिए गोबर का ढाबा बनाकर तैयार कर देंगे।
सरजू उस राहगीर से बात कर ही रहा था कि तभी वो चारों लड़के फिर से वहाँ गए। वो उस दिन भी शराब के नशे में धुत थे। उसमें से एक लड़के ने सरजू से कहा,
अच्छा तो तूने नया ढाबा खोल लिया है इस बार औकात में रहना और हमसे बदजुबानी मत करना।
लेकिन उस दिन सरजू ढाबे पर अकेला नहीं था। ढाबे पर और भी ग्राहक थे और सभी सरजू के सपोर्ट में थे। उन लड़कों को सरजू के साथ बदतमीजी करता देखकर एक ग्राहक ने फ़ोन करके पुलिस को बुला लिया। थोड़ी देर में पुलिस आ गई और सभी लड़कों को पकड़कर थाने ले गई।
आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोगों की वजह से आज मेरा ढाबा बच गया, नहीं तो न जाने वो लोग आज क्या करते। अरे सरजू, तू चिंता क्यों करता है? हम है ना भाई, तू बेखौफ होकर अपना ढाबा चला।
अब सरजू के ढाबे पर दिन रात रौनक रहती। सरजू की खूब कमाई होने लगी और उसने कर्जे के पैसे भी चुका दिए।